हेलो फ्रेंड्स, मैं Anita Sharma अपने channel healthy life and tasty food में आप लोग का स्वागत करती हूँ। आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और एकदम सॉफ्ट सी रसमलाई की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही आप देख सकते हैं वीडियो में ये सॉफ्ट बन के रेडी हुई है बिल्कुल भी, और इसको आप रखेंगे भी ना फ्रिज में उसके बाद भी ये हार्ड नहीं होगी। एकदम मुंह में घुलने वाली सॉफ्ट रबड़ी रसमलाई बनके हमारी तैयार हुई है। आप इसको पूरा देखिए, छोटे छोटे स्टेप हैं जो आपको फॉलो करने होंगे और आप बहुत ही अच्छी एकदम मार्केट से भी अच्छी रसमलाई घर पर बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो जो लोग नए हैं मेरे चैनल में सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को और जो Bell icon है उसको प्रेस कर दें, जिससे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएंगे। और आपको कुछ भी पूछना हो तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये कुछ रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स हैं, आप नोट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। रसमलाई बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे दूध लिया है। मैंने यहाँ पे एक लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा दूध लिया है, एक लीटर दूध भी इनफ है। बस आप ये याद रखिएगा कि यहाँ पे आपको भैंस का दूध नहीं लेना है, या तो आप टोन मिल्क लीजिएगा या जो नॉर्मल गाय का दूध आता है आपके यहाँ आप उसको यूज़ कीजिएगा। बस जैसे ही दूध में एक उबाल आएगा हम यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको थोड़ा चला लेंगे, जिससे कि इसमें मलाई बिल्कुल ना लगे। इसको पाँच छः मिनट हम ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका छेना बनाकर रेडी करेंगे। तो छेना बनाने के लिए मैंने यहाँ पे विनेगर लिया है। मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून विनेगर लिया है। आप चाहें तो नींबू का रस भी ले सकते हैं। नींबू के रस में से बीज हटाकर आप दो दो टेबलस्पून नींबू का रस ले लीजिएगा और उसमें पानी मिक्स कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने तीन स्पून के आसपास पानी भी मिक्स किया है। डायरेक्ट विनेगर और डायरेक्ट नींबू मत यूज़ कीजिएगा। नींबू भी जब मिलाएंगे तो उसमें भी थोड़ा पानी आप मिला लीजिएगा। अब इसको धीरे धीरे हम दूध में मिलाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। पूरा लिक्विड एक साथ नहीं डालना है आपको, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिलाते जाना है। थोड़ी देर में आपको लगेगा कि आपके दूध से छेना अलग होने लगा है, तो आप फिर इस स्टेप को करना रोक दीजिएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल छेना एकदम अलग हो गया है। तो बस इसको हम फटाफट से अब छान लेंगे। छानने के बाद इसको ठंडे पानी से धो लेना है। एकदम ठंडे पानी से दो तीन बार इसको अच्छे से वॉश कर लेना है। आप चाहें तो डायरेक्ट नल चलाकर भी इसको वॉश कर सकते हैं। बस इसको बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, हल्का सा प्रेस कीजिएगा और इसको किसी जगह पे टांग दीजिएगा जहां से इसका पानी अपने आप निकल जाए, या ऐसे ही छलनी में रख दीजिएगा। चालीस पैंतालीस मिनट के बाद आप देखेंगे कि इसका पानी अच्छे से निकल चुका है। अब यहाँ पे मैंने फिर आधा लीटर दूध लिया है। आधा लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा ही है, आधा लीटर इनफ है। तो यहाँ पे हम इसकी रबड़ी बना रहे हैं। जैसे ही दूध में उबाल आया है तो मैंने उसमें फोर टेबल स्पून चीनी मिलाई है। चीनी बहुत ज़्यादा नहीं मिलानी है क्योंकि आधा ही लीटर दूध है और ये रबड़ी बनेगी, थोड़ा सीटेगी भी, तो इसीलिए इसमें बहुत ज़्यादा चीनी आप मत मिलाइएगा। तो मैंने यहाँ पे फोर से फाइव टेबल स्पून चीनी मिलाई है।
चार पांच इलायची को बारीक कूट लीजिएगा, पाउडर फॉर्म है तो वो भी मिला सकते हैं। और बस उससे बहुत अच्छा इलायची का फ्लेवर आ जाएगा इसमें। अगर आपके पास केसर है तो आप उसके भी कुछ धागे दूध में मिला के मिला सकते हैं, बट मेरे पास केसर नहीं था तो मैंने वो वाला स्टेप छोड़ दिया है। तो मैं इसकी जगह यहाँ पे फूड कलर मिलाऊंगी आगे, गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद, लेकिन मैं कलर मिलाऊंगी। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर लिया है और इसमें हम दो तीन ड्रॉप फूड कलर मिलाएंगे। तो मैंने केसर का जो कलर होता है उसी के कलर की फ्यू ड्रॉप्स कुछ मिलाई हैं, बहुत ज़्यादा नहीं मिलाई हैं। और ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो उसको यूज़ कर सकते हैं, इससे कोई फ्लेवर में चेंजेस नहीं आता है। ये देखिए यहाँ पे छेना हमारा रेडी हो चुका है, पानी इसका अच्छे से निकल चुका है। बट आप ये ध्यान दीजिएगा कि पानी एकदम आपको बहुत ज़्यादा नहीं निकालना है, मतलब थोड़ा इसमें मॉइस्चराइजर रहना चाहिए हल्का सा। अगर आपको ये बहुत ड्राई लग रहा हो तो थोड़ा दो तीन मतलब एक स्पून के आसपास आप इसमें पानी मिला सकते हैं। बट यहाँ पे एकदम मुझे ऐसा लगा नहीं कि ये बहुत ड्राई है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे वो स्टेप नहीं किया है। अब इसको हथेली की हेल्प से आप अच्छे से मलेंगे, जिस तरह से मैं इसको मल रही हूँ उसी तरह से इसको मल मल के रेडी करना है। एकदम अभी उसके दाने जो उसमें दाने दाने हैं अभी उसके छेने के, हम उसको एकदम स्मूथ करना है, जिससे कि वो एकदम स्मूथ टाइप का हो जाए। जब हम उसकी बॉल्स वगैरह बनाएंगे तो उसमें बिल्कुल भी क्रैक्स ना आए, तो इसीलिए हम उसको अच्छे से मलेंगे। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, इसी से आपके छेने अच्छे होंगे। तो मैंने पाँच छः मिनट इसको मला है, एकदम स्मूथ हो गया है। अब यहाँ पे मैं इसमें एक स्पून कॉर्नफ्लोर मिलाऊंगी, छोटा वाला एक टीस्पून के आसपास। अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अगर व्रत वगैरह में खाना है तो आप इसको मत मिलाइएगा। बस अब अच्छे से कॉर्नफ्लोर को हम छेना में मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि हाँ आपकी बॉल्स अच्छे से बनेगी, इसकी रेडी तैयार हो जाएगी, बनने लायक हो जाएगी, तो बस यहाँ पे आप अब बॉल्स बनाना शुरू कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पे थोड़ी बड़ी बड़ी बॉल्स बनाई हैं, तो मेरी नौ बॉल्स बन के रेडी हुई है। अगर आप थोड़ी छोटी बनाएंगे तो आपकी दस से बारह बॉल्स बन के रेडी हो जाएगी, यानी कि आपके दस से बारह रसमलाई बन जाएगी बहुत इजीली। इसको मैंने दो दिन बनाया था, एक दिन बनाया तो उसके एक दिन छोड़ के मेरी सिस्टर आई थी तो तब मैंने बनाया था, तभी तब इसकी कम से कम दस से बारह आराम से बन गई थी। ये देखिए हल्का सा इसको घुमाना है और इसको थोड़ा चपटा कर लेना है। और ये आप जब इसको पानी में डालेंगे चाशनी में तो ये ऑलरेडी बड़ी हो जाएंगी, इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा। इसको हल्के हाथों से स्मूथ करना है, ये ध्यान देना कि <clears throat> बिल्कुल भी क्रैक्स ना आए इसमें, हल्का सा फ्लैट करते जाना है। यहाँ पे हमारा चाशनी का पानी उबल रहा है, तो उसके लिए मैंने एक कप चीनी ली है, इससे कम ही मीठा था। अगर आप चाहें तो चीनी की मात्रा थोड़ा बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे आप डेढ़ कप चीनी ले सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे छः से सात कप पानी लिया है। पानी आप अच्छा रखिएगा क्योंकि हमें पानी में इसको अच्छे से उबालना है। तो जो चाशनी है वो हमारी, इसको बहुत चिपचिपी नहीं बनानी है, खाली बस एक उबाल लाना है, चीनी को मेल्ट करना है। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। तो पानी उबल रहा है, अब उबलते पानी में आप इस बॉल्स को डालिए। पानी उबलना ज़रूर चाहिए, बिना उबलते पानी में इसको आप मत डालिएगा। तो उबलते पानी में आप इसको एक एक करके डालते रहिए और बिना छेड़े एकदम टच नहीं करना है बिल्कुल भी। दस मिनट आप इसको ऐसे ही पकाएंगे। आप चाहें तो बीच में इसको हल्का ढक सकते हैं और उसके बाद एक दो मिनट बाद ढकेंगे, फिर इसका फ्लेम हटा देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना आप। दस मिनट बाद इसको हल्का सा फिर एक बार पलट लेंगे दूसरी साइड भी और पाँच मिनट इसको ऐसे ही पकाएंगे, मतलब खुला ही पकाएंगे इसको। टोटल पंद्रह मिनट हमने दिए हैं रसमलाई को पकने में। तो पंद्रह मिनट में हमारी रसमलाई बन जाती है, उतना टाइम उसके लिए इनफ। अब दूसरी साइड से भी इसको पाँच मिनट पकाने के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कांच का बाउल लिया है, उसमें आइस क्यूब्स लिए हैं बहुत सारे, कम से कम बारह पंद्रह, और जिसमें पानी है वो चाशनी वाला ही पानी है। जिस चाशनी में हमने रसमलाई मतलब हमारे ये छेना के रसगुल्ले टाइप के बनाए थे, यही चाशनी का पानी मैंने इस बर्फ़ वाले बाउल में ले लिया था। तो आपको यही वाला पानी करछुल से या किसी की हेल्प से निकाल के इस बाउल में डाल लेना है। जब आप गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे उसके दस मिनट के बाद आपको दस से बारह मिनट के बाद आपको ये प्रोसेस करना है कि आप एक एक करके जितने भी आपने छेने के रसमलाई बनाई है एक एक करके आप इसी बाउल में डालते जाएंगे। ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है। अब आधा घंटे हम इसको सारी रसमलाई को इसी बाउल में रहने देंगे। आधा घंटे के बाद हम इसको रबड़ी में डालेंगे। ये देखिए यहाँ पे रबड़ी भी हमारे तैयार है, लेकिन ये रबड़ी हल्की गुनगुनी होनी चाहिए। अगर आपकी ठंडी हो गई है तो इसको हल्का गैस पे आप गुनगुना कर लीजिएगा। अब हम चलो स्टार्ट करते हैं। इसमें से एक एक करके छेना बॉल्स निकालेंगे, उनको हल्का सा प्रेस करेंगे जिससे कि सारा पानी उसी में निकल जाए। एक मैं आपको पहले यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ कि देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है, कितनी इजीली टूट जा रही है। अगर आपको दिख रहा होगा तो इसके अंदर देखिए जाल भी दिख रहा है, जिससे ये रबड़ी की अच्छे से रसमलाई का जो पानी इसको अच्छे से सोख लेगा और आपकी रसमलाई एकदम जूसी बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब आप इसको दो तरह से सर्व कर सकते हैं। एक बड़ा सा बाउल ले लीजिए, जितने भी आपने छेना बॉल्स बना के रेडी किए हैं सारे इसमें एक एक करके लगा लीजिए अच्छे से। और जो रबड़ी हमने बना के रेडी कर रखी थी अब बस वो इसके ऊपर आप अच्छे से डाल दीजिए, जिससे कि ये पूरी डिप हो जाए और इसके अंदर तक रस भर जाए।
और ऊपर से आप इसको गार्निश कर दीजिए ड्राई फ्रूट से, अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट जो आपको पसंद है। पिस्ता अगर आपके पास है तो आप वो भी डाल सकते हैं, बस मेरे पास अभी था नहीं। ये देखिए यहाँ पे हमारी रसमलाई बनके रेडी हो गई है, बहुत ही अच्छी। और दूसरा प्रोसेस आप क्या है, जो रबड़ी आपने बना के रेडी कर रखी थी, सारे ड्राई फ्रूट्स वगैरह उसी में मिला लीजिए। हल्का सा मैंने यहाँ पे येलो फूड कलर और मिलाया है जिससे कि इसका कलर थोड़ा डार्क हो जाए। और बस हल्के हाथों से इसका पानी ऐसे प्रेस कीजिए, बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना, एकदम हल्का हल्का प्रेस करना है। और सभी को रबड़ी में डिप करते जाइए। और आधा घंटा आप इसको इसी में रहने देंगे, आधा से एक घंटा ऐसे ही रहने दीजिए, बाहर फ्रिज में मत रखिएगा। एक घंटे के बाद इसको आप फ्रिज में रख लीजिए और एक दो घंटे ऐसे ही रहने देना फ्रिज में। बहुत एकदम जूसी ठंडी रसमलाई बनके आपकी रेडी हो जाएगी। अगर ये रबड़ी में अच्छे से डिप रहेगी तभी इसके अंदर तक जूस भरेगा और ये एकदम जूसी होगी रबड़ी आपकी। तो बस यहाँ पे आपकी रसमलाई बनके रेडी है। आप इसको खाइए, ठंडा ठंडा सर्व कीजिए, आपको बहुत टेस्टी लगेगी। छोटे छोटे कुछ स्टेप्स हैं, बस वो फॉलो कीजिएगा, आपकी बहुत ही अच्छी रसमलाई घर पर बनकर तैयार हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और मेरे वीडियो को शेयर करना। अगर कुछ आपको इसमें समझ ना आया, कुछ पूछना हो मुझसे, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर कर दूँ करूँगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.